महादेव सट्टेबाजी ऐप मामले में ईडी द्वारा पूरक आरोप पत्र में कांग्रेस नेता व पूर्व सीएम भूपेश बघेल का नाम लिए जाने पर chattisgarh के डिप्टी सीएम और कांग्रेस नेता टीएस सिंहदेव ने कहा कि चुनाव नतीजों को प्रभावित करने के लिए राज्य चुनाव से पहले भी भूपेश बघेल का नाम लिया गया था। असीम दास के बयान के आधार पर नाम जोड़ा गया है, लेकिन उन्होंने खुद लिखित में दिया था कि उस पर दबाव डाला गया और ईडी ने बयान ले लिया। पूरे देश में ईडी का खेल चल रहा है। मैं इस कार्रवाई को उसी संदर्भ में देखता हूं। किसको पैसा मिला और उसका इस्तेमाल कहां किया गया, पहले ईडी को साबित करना होगा कि पैसा भूपेश बघेल को मिला।
भूपेश बघेल जी का नाम पहले भी ईडी के प्रेस नोट के माध्यम से उजागर किया गया था चुनाव से पहले और <clears throat> उस समय स्पष्ट दिख रहा था कि चुनाव के परिणाम को प्रभावित करने के लिए कांग्रेस के विपरीत इस प्रकार की कार्रवाई की गई है। जो स्वयं अपराधी हुए, जिनके पास खुद पैसा मिला, वैसे असीम दास के बयान का हवाला देके चार्जशीट में नाम डाला जा रहा है और उन्हीं असीम दास ने खुद लिखित में ये दिया था कि मेरे ऊपर दबाव बना के इस प्रकार का बयान ईडी ने लिया है। तो ये ईडी का जो खेल सा चल रहा है पूरे देश में, मैं तो ये सारी कार्रवाई उसी नजर से देख रहा हूं। कोई नई बात होती तो परेशानी की बात हो सकती थी, ये तो देश भर में इसी प्रकार से किया जा रहा है। तो हर व्यक्ति देश में लगभग अब ईडी की कार्रवाई को इसी नजर से देख रहा है कि ये एक औजार, एक हथियार सा बन गया है भारतीय जनता पार्टी के लिए, विपक्ष के लोगों को दबाव में लाना और किसी तरह से कांग्रेस की छवि पे दाग डालना और चुनाव में उसका लाभ लेना। पहले ये तो स्थापित करें कि पैसा भूपेश बघेल को मिला, मनी ट्रेल कहाँ है? नगद पैसा तो असीम दास के यहां मिला। अब जो खुद आरोपी हो गया है, मैं तो ये मान सकता हूं कि अपने आप को बचाने के लिए उसे ऐसा बयान दे दिया जो स्वयं उसने कहा कि मेरे को दबाव डाल के बयान करवाया गया, तो उसको बचाना है, इनका नाम लो फिर तुमको देखेंगे, बचाएंगे तुमको। तो इस प्रकार की कार्रवाई में आप नगद तो दिखे पैसा कहां से कहां गया, वो पैसा आ, आपको मिला, मेरे को मिला, मैंने फिर किसको दिया, आपने किसको दिया, वो रास्ता तो दिखे, पैसा तो दिखे, कहां गया, उसका कहां इस्तेमाल हुआ, किस बैंक के खाते में गया, किस चीज में उपयोग किया गया, कोई जमीन खरीदी गई, कहां गया वो पैसा। हवा हवा में आरोप लगा के कार्रवाई करना तो फिर आप किसी के ऊपर कुछ भी कर, कर सकते हैं।